वक्त वक्त की बात है वक्त भी अपने साथ है खुद पर अगर विश्वास है ये बात सिखाने वाली मेरी मा के साथ साथ मेरी अध्यापिकाई भी है जो आज भी मेरे साथ है मेरे गुरु मेरे शिक्षक ने मुझे जीना सिखाया है, सही गलत का महत्व बताया है नमस्ते, मैं यशस्विनी गोयल, आज कुछ चन पंक्तियां अपने उन शिक्षकों को समर्पित करना चाहती हूँ जिनकी वज़े से आज मैं यहाँ हूँ तो शुरुवात मैं उस वक्षे करना चाहूँगी जब मैं पहली बार अपनी शिक्षिका से मिली थी तो याद है वो पल, कि मेरे माँ बाप रोता छोड़ाया थे उनके हातों में मुझे टॉफी चॉकलेट दे के वो चुप कराया करती थी टॉफी चॉकलेट दे के वो चुप कराया करती थी उसके बाद खूब पढ़ाया करती थी याद है वो वर्ग्त जब अपने टीचर को परेशान किया करते थे कई बार तो उनकी बात सिरके उपर से ले जाया करते थे इस वजह से डाट भी बहुत खाई है क्योंकि बेशर्मी की हद तो हमीने पार कर रखी थी इस वजह से डाट बहुत खाई है क्योंकि बेशर्मी की हद भी हमीने पार कर रखी थी शायद उनकी डाट की वजह से आज हम यहाँ हैं शायद उनकी डाट की वज़े से आज हम यहाँ हैं इसलिए वो डाट भी आज बहुत याद आती है आज बहुत याद आते हैं वो पल जब मैम की डाट का डर हुआ करता था आज भी बहुत याद आते हैं वो पल जब मैम की डाट खाने के डर से रिसस में कॉपी पूरी किया करते थे उनके आने पर गुड़ बॉइ गुड़ गुड़ का टैग लेने के लिए कॉपी चेकिंग में सबसे आगे जाके लगा करते थे आफ्टर ओल फेवरिट टीचर हुआ करती थी शायद हम से जादा हम पर वो भरोसा किया करती थी मेरी गलती पर मुझसे नाराज होते थे जरूर लेकिन मुझे माफ करके मेरी गलती सुधारने वाले भी मेरे वो अध्यापकी थे आज भी जब कहीं उलद जाते हैं तो याद अपने वही शिक्षक आते हैं बच्पन की तरह डाट फटकार कर पहले हमें समझाते हैं उसका सुझाव देकर हमारा मार्ग दक्षक कराते हैं सही गलत का ग्यान हमें हमारे गुरू से मिला है हमारे मापास से भी जादा अच्छे से हमें वो जानते हैं बड़े सपने देखना मैंने अपने गुरू से सीखा है उन सपनों को सकार करने का उन्होंने मुझे होसला दिया है अब बात यह है कि मैं नौवी दस्वी कक्षा में हुआ करती थी तो और अनफॉर्चनेटली मेरी मम्मी भी उसी स्कूल में नौवी दस्वी की साइंस की टीचर हुआ करती थी तो उसवक्त जैलेसी तो बहुत हुआ करती थी जिस वक्त मां मेरी होके भी तारीफ और बच्चों की किया करती थी आफ्टर ओल वो भी बहुत बच्चों की फेवरिट टीचर हुआ करती थी मा जरूर थी वो मेरी लेकिन स्कूल में मेरी हालत बहुत खराब होगा करती थी जब वो किसी दूसरे बच्चे को मेरी हालत बहुत खराब हो जाती थी जब वो किसी दूसरे बच्चे को मुझे बुलवाने भेजती थी डाट तो अपनी मा से भी मैंने बहुत खाई थी क्योंकि उनके विशे में कभी मैं अच्छे नंबर निला पाई थी साइन्स टीचर की बेटी होके भी साइन्स टीचर की बेटी होके भी साइन्स पढ़ने की अकाद नहीं थी मेरी इस विशे से तो मेरी सबसे ज़ादा दुश्मनी थी खैर आज जो भी हूँ अपने अध्यापकों की वज़े से हूँ खेराज जो भी हूँ अपने अध्यापकों की वज़े से हूँ तो उन्हें याद करके बस थोड़ा खुश हो लेती हूँ तो वक्त गुजरता है लेकिन वो यादे हमारे जहन में बस जाती है उनकी दी हुई सिक्षा आज भी हमें हमारा अस्तत्व याद दिलाती है देने वाद